तो भाई लोग क्या हाल चाल यार, आज अपने हाथ लगा है HP Pavilion thin and light laptop और ये लैपटॉप मेरे भाई ने लिया है और आज अपने इस लैपटॉप का एक फुल रिव्यू करने वाले हैं, यानी कि तुमको पूरा बताने वाला हूँ एकदम लाइक बिल्ड क्वालिटी वगैरह कैसा है, Display वगैरह कैसा है, स्पेसिफिकेशंस क्या है, Performance कैसा है, गेमिंग मतलब थिन एंड लाइट लैपटॉप है लेकिन गेमिंग की भी बातें हम करेंगे। सारी बातें आज की वीडियो में अपने इस लैपटॉप के बारे में कर देने वाले हैं। एक टाइप का पूरा फुल रिव्यू आपको दूंगा, क्या ये लैपटॉप लेना चाहिए या नहीं, और मेरे भाई ने ये लैपटॉप कितने में लिया, और तो और मतलब पूरी बातें कर देंगे आज दबा के। तो यार पसंद आती है ना वीडियो तो फुल लाइक बाजी हो जानी चाहिए, और ऐसा मस्त मस्त कंटेंट और देखना चाहते हो तो फुल सब्सक्राइब बाजी भी हो जानी चाहिए। तो क्या हाल चाल, मेरा नाम है जतिन, आप देख रहे हैं game on tech YouTube channel. चलिए आज का कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो बात करते हैं इस लैपटॉप के डिज़ाइन और उसकी बिल्ड क्वालिटी की। तो यार डिज़ाइन की बात करूं मैं तो इसका डिज़ाइन एक लाइक बहुत ही थिन है। दूसरी बात यार बहुत ही हल्का है, बहुत ही लाइट वेट लैपटॉप है, अब हो गई थिन एंड लाइट लैपटॉप जो है। और इसका जो डिज़ाइन है यार वो स्टूडेंट और ऑफिस वर्कर्स को देख के बनाया गया है। लाइक एक बहुत ही प्रोफेशनल डिज़ाइन है। अगर आप एक स्टूडेंट हो या फिर एक ऑफिस में वर्क करते हो तो यार बहुत ही लाइक आपको अच्छे से फिट बैठ जाएगा। लाइक बहुत ही सिंपल इसका डिज़ाइन है और बहुत ही प्रोफेशनल लगता है। बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो यार मेरे को समझ नहीं आया ये प्लास्टिक का बना है या मेटल का बना है, क्योंकि मेरे को मेरे को पहचान में आती नहीं है। ऊपर से ज़रा मैंने देखा तो ठंडा ठंडा लग रहा था, तो लगा कि यार मेटल है, पर ये भी लग रहा था कि प्लास्टिक है। तो मैं ज़रा कंफ्यूज हूँ कि प्लास्टिक बॉडी है या मेटल बॉडी है। अब लग तो मेरे को मेटल बॉडी रही है, लेकिन हल्की हल्की प्लास्टिक वाली फील भी आ रही है, तो मैं इसकी कुछ कंफर्मेशन दे नहीं सकता। वैसे अगर बिल्ड की बात करूँ तो यार बिल्ड काफ़ी अच्छा है, ऐसा लगेगा नहीं कि आपको एक चीप सा बिल्ड है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। लाइक ऐसा नहीं है कि ऐसे ही टूट जाएगा हल्का ऐसे ऐसे करो, चीप बिल्ड नहीं है, चीप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, बहुत ही प्रोफेशनल बिल्ड है। मतलब कोई आपको प्रॉब्लम आने नहीं वाली है इसके बिल्ड से रिगार्डिंग, बहुत ही सही बिल्ड है इसका। अब बात करते हैं इसके Keyboard की, तो यार एक बैकलिट Keyboard हमको इसको दे, इसमें देखने को मिल जाता है और काफ़ी सही Keyboard है यार। मतलब दो लेवल की हमको ब्राइटनेस मिल जाती है इसकी बैकलिट की, और मज़ा आता है थोड़ा टाइप वगैरह करने में। बात करते हैं इसकी Display की, तो यार इसकी जो Display है ये एक फुल एच डी Display है जो कि 45% की एन टी एस सी के साथ आती है। अगर मैं इसको एस आर जी बी में कन्वर्ट करूं तो अराउंड 68% की एस आर जी बी आपको इसमें देखने को मिल जाती है और 250 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है और 60 हर्ट्ज़ का पैनल है। तो काफ़ी सी काफ़ी बेसिक सी Display है, लेकिन हमें इसके Display में देखने को मिल जाता है टच स्क्रीन। एक इसकी जो Display है ये टच स्क्रीन Display है जो कि 10 टच पॉइंट सपोर्ट करती है। मतलब ऐसे पूरी 10 की 10 उंगलियों से आप इसको टच चला सकते हो, मतलब बढ़िया Display है इसकी। 45% की N T S C, full H D display, 60 hertz के साथ आपको देखने को मिलती है, 250 निट्स की ब्राइटनेस, टच स्क्रीन। तो Display के मामले में भी एक अच्छा है।
तो गाइस अब बात करते हैं इसकी Performance की। तो यार इसमें हमको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो मिलता है आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन, जो कि एक चार कोर आठ थ्रेड वाला प्रोसेसर है। क्लॉक स्पीड वगैरह की बातें छोड़ दो, मेरे को याद नहीं है। हाँ मतलब इसकी base clock speed around 2.6 gigahertz की है और बूस्ट क्लॉक स्पीड अराउंड 4.2 गीगाहर्ट्ज़ की है। इतना ही कुछ है, ऊपर नीचे हो सकता है, मेरे को ढंग से याद नहीं है वो चीज़। और रैम की बात करें तो इसमें हमको बारह जी बी की रैम देखने को मिल जाती है, आठ प्लस चार, थोड़ा मतलब अलग सा ही कॉम्बिनेशन है। और पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी हमको इसके अंदर देखने को मिल जाती है। बात करें यार इसके जो इंटीग्रेटेड Graphics हैं, इंटेल आयरिस एक्सी Graphics, काफ़ी सही इंटीग्रेटेड Graphics हैं। अगर इन Graphics से आप गेमिंग की बात करो तो येस, आप वैलोरेंट जैसे गेम्स को लो सेटिंग्स 1080p आराम से 60 प्लस एफ पी एस पे खेल सकते हो। जी टी ए फाइव जैसे गेम्स की बात करो तो आराम से 1080p लो सेटिंग 30 प्लस एफ पी एस पे खेल सकते हो। लेकिन अगर आप जाओगे बहुत ज़्यादा मॉडर्न ट्रिपल ए टाइटल्स की तरफ, जैसे कि साइबर पंक वगैरह हो गए, तो यार ये गेम तुम 720p एकदम लो सेटिंग्स पे भी खेल लोगे तो तुम्हें प्लेबल एक्सपीरियंस नहीं देखने को मिलने वाला है। तो हाँ यार, छोटी मोटी गेमिंग कर सकते हो थोड़े बहुत शौक वगैरह पूरा करने के लिए। हाँ बाकी ये गेमिंग लैपटॉप है नहीं, थोड़ा हीटिंग की भी दिक्कत दिखेगी अगर तुम हैवी गेमिंग करोगे इसमें। तो हाँ यार, एक गेमिंग लैपटॉप नहीं है तो ध्यान से थोड़ा। बाकी अगर मैं इसके Cinebench R twenty three scores की तरफ जाऊं तो हमने इसमें Cinebench R twenty three test किया था, तो हमें इसमें around single single core performance में इसने 1326 का हमें स्कोर दिया था और मल्टी कोर Performance में इसने हमें 4156 का स्कोर इसने हमें दिया था। ये स्कोर्स इसके हिसाब से काफ़ी सही स्कोर्स हैं। इन स्कोर्स में आप आराम से फोटोशॉप जैसे सॉफ्टवेयर्स को ईजिली रन कर सकते हो। वीडियो एडिटिंग की बात करें तो फिल्मोरा जैसे सॉफ्टवेयर आप बहुत ही ईजिली यूज़ कर सकते हो, उसमें four K sixty F P S editing कर सकते हो। प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर भी आप बहुत ही ईजिली यूज़ कर पाओगे। अगर आप ज़्यादा हैवी इफेक्ट्स यूज़ करोगे तो प्रीमियर प्रो की टाइमलाइन थोड़ा लैक कर सकती है, लेकिन वो इतना मेजर इशू है नहीं। तो येस, आप इसमें आराम से वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हो। तो बाकी बात करें इस लैपटॉप की Pricing की कि मेरे भाई ने लैपटॉप कितने में ख़रीदा, तो उसने लैपटॉप इंडिया से नहीं लिया है, उसने ये अब्रॉड से मंगाया है अपने रिलेटिव के थ्रू। तो उसको ये लैपटॉप अगर मैं इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करके बताऊं तो 56,000 का पड़ा, बहुत ज़्यादा सस्ता मिल गया। और मेरे हिसाब से इसकी Pricing होनी चाहिए अराउंड 75,000 के आसपास या उससे ज़्यादा, क्योंकि भाई बहुत ही सही लैपटॉप है। आई फाइव इलेवन जेन, बारह जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी हमको देखने को मिल जाती है, ऊपर से टच स्क्रीन Display है। तो येस यार, पवेलियन सीरीज़ है, महंगी होती है थोड़ी, तो येस उसको काफ़ी सही डील मिल गई। इंडिया में इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, लेकिन उसको बहुत सही डील मिली है। और येस 56,000 में तो बहुत सही डील है। और अगर आपको भी मिल रहा है लाइक अब्रॉड वगैरह से मंगा सकते हो तो मैं तो ये रिकमेंड करूँगा इंडिया से मतलब बहुत महंगा है यहाँ पे तो। बाकी हाँ यार काफ़ी सही लैपटॉप है स्टूडेंट्स के लिए, ऑफिस वर्क के लिए बहुत ही प्रोफेशनल डिज़ाइन है। येस आप इसको कंसीडर कर सकते हो। तो बस यार आज की वीडियो में कुछ इतना ही था। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना, कुछ मिस वगैरह मेरे से हो गया हो तो कमेंट करके मेरे को बता देना। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।